उत्तर प्रदेश में चीनी की उच्च उत्पादन लागत निर्यात पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है, जिससे आगामी गन्ना पेराई सत्र में अधिशेष चीनी की समस्या पैदा हो सकती है। आगामी पेराई सत्र यानी 2022-23 में 100 मीट्रिक टन से अधिक के अनुमानित चीनी उत्पादन के मुकाबले उत्तर प्रदेश राज्य की अपनी खपत 40 मीट्रिक टन रहने की संभावना है। चीनी मिलों द्वारा अगले महीने से पेराई शुरू होने की उम्मीद की जा रही है। चीनी उत्पादन लागत मुख्य रूप से राज्य सलाहकार मूल्य द्वारा नियंत्रित होती है, जो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है। सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले पिछले साल सितंबर में राज्य सलाहकार मूल्य यानी एसएपी को तीन सौ पंद्रह रुपये से बढ़ाकर तीन सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल कर दिया था। आईएएनएस में प्रकाशित खबर के मुताबिक चीनी उत्पादन की लागत करीब इकतीस रुपये से बढ़कर पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम हो चुकी है। वहीं इंडियन शुगर मिल एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने कहा है कि पिछले साल स्थिति अपेक्षाकृत उपयुक्त थी जब निर्यात अच्छा था। इस साल उद्योग आशंकित बना हुआ है क्योंकि केंद्र सरकार ने अभी तक अपनी निर्यात नीति की घोषणा नहीं की है। यूपी शुगर मिल मिल्स एसोसिएशन ने पहले ही गन्ना मंत्री लक्ष्मी नारायण चौधरी और गन्ना आयुक्त संजय भुसरेडी को अपना अभ्यावेदन सौंप दिया है, जिसमें उनके हस्तक्षेप की मांग की गई है। Bureau report, market times TV.